Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. So friends, आज के वीडियो में हम इंट्राडे के लिए पांच Stocks को देखने वाले हैं, लेकिन उसके पहले हम Nifty50 index and Banknifty index को एनालिसिस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलना। सो, ये Nifty50 इंडेक्स का चार्ट है और ये चार्ट्स आपको Daily time frame पे दिखने के लिए मिलता है। निफ्टी फिलहाल ट्रेड करा है 25,810 पे और आप देख सकते हो ये लास्ट का कैंडल है जिसमें हम लोगों को 368 पॉइंट्स का डाउन देखने के लिए मिला, राइट। सो निफ्टी में अभी तो थोड़ा करेक्शन होगा because आप देख सकते हो निफ्टी जो है काफ़ी अपसाइड की तरफ मूवमेंट करके एक न्यू हाई लगाया। तो जब कोई मार्केट में हम लोगों को न्यू हाई, जब कोई Stocks या फिर इंडेक्स बोलो न्यू हाई दिखने के लिए मिलता है तो उसमें थोड़ा करेक्शन होता है, राइट। तो वही हम लोगों को Nifty50 index and Banknifty index में दिखने के लिए मिलता है। तो आगे हम Banknifty इंडेक्स को भी देखेंगे। और इधर आप देख सकते हो ये जो कैंडल है, इस कैंडल ने जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया है इस लेवल पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम 15 मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे। तो आप 15 मिनट चार्ट्स पे देख सकते हो निफ्टी जो है इसी लेवल पे सपोर्ट लेने के बाद क्लोजिंग दिया है। तो कल के दिन अगर निफ्टी इस लेवल को भी ब्रेकडाउन करता है तो फिर दोस्तों निफ्टी में फिर से हम लोगों को और भी डाउनफॉल दिखने के लिए मिल सकता है, जो निफ्टी को 25,500, अ, 500 लेवल तक भी लेके आ सकता है। लेकिन कल अगर निफ्टी इधर से बाउंस बैक लेता है सो फ्रेंड्स निफ्टी में फिर से हम लोगों को स्लो एंड स्टडी पॉजिटिव दिखने के लिए मिलेगा। तो चलिए अभी हम Banknifty इंडेक्स के चार्ट्स को देख लेते हैं। सो ये Banknifty इंडेक्स का चार्ट्स एंड Banknifty में हम लोगों को लास्ट एक कैंडल में 856 पॉइंट्स का डाउन देखने के लिए मिला और Banknifty फिलहाल ट्रेड करा है 52,978, मतलब 53,000 जो लेवल है उस लेवल को भी ब्रेक डाउन करके उसके नियरेस्ट में क्लोजिंग दिया है। तो दोस्तों, अ, ये जो आपको लास्ट का कैंडल का क्लोजिंग देखने के लिए मिल रहा है, इस लास्ट का कैंडल ने जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया, पहले भी Banknifty इसी लेवल पे कई बार हाई लगा, राइट। देख सकते हो आप टू टाइम हाई लगाया, राइट। तो इसी लेवल के पास आके क्लोजिंग दिया है। तो चलिए अभी हम 15 मिनट चार्ट्स पे चले जाते हैं। तो 15 मिनट चार्ट्स पे आप देख सकते हो Banknifty इसी लेवल पे काफ़ी टाइम से अपने आप को होल्ड करने के बाद इसी लेवल के पास ही क्लोजिंग दिया है। तो कल के दिन Banknifty अगर ये जो आपको लो दिखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, इस लो को भी ब्रेकडाउन करता है तो Banknifty में फिर से हम लोगों को थोड़े बहुत फॉल दिखने के लिए मिल सकता है, जो Banknifty को 52,000 लेवल तक भी लेके आ सकता है। बट नियरेस्ट में जो साइकोलॉजिकल नंबर होता है 52,500, इन सारे लेवल्स को आपको ध्यान में रखना है, ओके। तो कल के दिन अभी देखना यह है कि Banknifty इधर से बाउंस बैक लेता है या फिर इस लेवल को भी ब्रेकडाउन करता है। तो इन सारे लेवल्स को आपको ध्यान में रखना है। और पहले भी मैंने बताया जो साइकोलॉजिकल नंबर होता है, साइकोलॉजिकल नंबर ही Support and resistance के जैसे काम करता है। जैसा आपको इधर क्लियर देखने के लिए मिला 52,900 978, मतलब ऑलमोस्ट 53,000 का लेवल है। तो 53,000 लेवल के पास ही आके आप देख सकते हो Banknifty इसी लेवल पे काफ़ी टाइम से अपने आप को होल्ड करने के बाद इस लेवल पे क्लोजिंग दिया है। तो इन सारे लेवल्स को आपको ध्यान में रखना है। तो चलिए अभी हम Stocks को देख लेते हैं। और दोस्तों और एक बात है, जब इंडेक्स में हम लोगों को थोड़े डाउन देखने के लिए मिलता है तो उस टाइम हम लोगों को कंसियस होकर ट्रेड लेना चाहिए। ओके, तो चलिए Stocks पे चलते हैं। सो, आज का जो पहला Stocks है यह है वेल्सपन कॉर्पोरेशन और ये डेली टाइम फ्रेम पे Stocks का प्राइस है 766.30 रुपीज़। सो ये लास्ट का कैंडल को आप देख सकते हो, अच्छे वॉल्यूम के साथ स्ट्रांगली कैंडल बना के क्लोजिंग दिया है और Stocks का ट्रेंड भी अप ट्रेंड में है। तो ये जो लास्ट का कैंडल है, इस लास्ट का कैंडल ने जिस लेवल पे हाई लगाया, इस लेवल पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे एंड क्लोजिंग पे हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे, क्योंकि लास्ट के कैंडल जहाँ पे क्लोजिंग देता है एंड हाई लगाता है वही रेजिस्टेंस के जैसा काम करता है। तो चलिए अभी हम 15 मिनट चार्ट पे चले जाते हैं, ठीक है। आप फाइव, हम 5 मिनट चार्ट पे एनालिसिस करेंगे, आप चाहे तो 15 मिनट चार्ट भी देख सकते हैं। सो, इधर आपको क्लियर देखने के लिए मिला है कि इस लेवल पे ये जो Stocks है ये Stocks रेजिस्टेंस फेस किया, उसके बाद थोड़े बहुत नीचे आके अगेन इस लेवल के पास जाके अपने आप को होल्ड करने के बाद क्लोजिंग दिया है, राइट। सो ये Stocks में आप इंट्राडे के लिए देख सकते हो। जब ये Stocks अपना हाई को 5 मिनट टाइम फ्रेम पे ब्रेकआउट देके इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग देगा तो आप इसमें इंट्राडे के लिए देख सकते हो। और इंट्राडे में अगर आपका टारगेट 1% है तो Stoploss आपका 0.50% लेना चाहिए। अगर आपका टारगेट 2% है तो आप Stoploss 1%, उससे ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। और फ्रेंड्स ये जो लेवल मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है, ये लेवल बहुत ईजिली आप ड्रॉ कर सकते हो। जैसे कि मैंने दिखाया daily candle high and closing पे आपको हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है, तो वही लाइन आपका रेजिस्टेंस के जैसा काम करता है, ठीक है। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट Stocks देख लेते हैं। सो नेक्स्ट जो Stocks है IGL Stocks का प्राइस है 558.55 रुपीज़। सो ये Stocks को मैंने क्यों सिलेक्ट किया पहले ये बता देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो लास्ट के कैंडल की क्लोजिंग जिस लेवल पे है ये Stocks कई बार इस लेवल पे हाई लगा है, राइट। एंड लास्ट का कैंडल इस लेवल के पास जाके क्लोजिंग दिया है, तो ये Stocks इस लेवल पे रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो जब कोई Stocks इस एक लेवल पे कहीं पर रेजिस्टेंस फेस करता है तो उस लेवल को जब ब्रेकआउट होता है तो Stocks में काफ़ी अच्छा मूवमेंट मिलता है। और दोस्तों जो भी इंट्राडे के लिए Stocks मैं आप लोगों के साथ एनालिसिस करती हूँ, अगर नेक्स्ट डे इन सारे Stocks में आपको मतलब ट्रेड नहीं मिलता है, जैसे कि इस लेवल का अगर ब्रेकआउट नहीं करता है, तो इन सारे Stocks को आप उसके बाद भी नज़र में रख सकते हो। ओके, तो आपको क्या करना है, सिंपली ये जो कैंडल्स ने हाई लगा ना इस लेवल पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे। ओके, उसके बाद इस कैंडल्स ने जिस लेवल पे क्लोजिंग दिया है उस लेवल पे हम और एक हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम 5 मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे।
सॉरी ये फिफ्टीन मिनट चार्ट से फाइव मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे। तो फाइव मिनट चार्ट्स पे आप देख सकते हो ये Stocks इसी लेवल के पास, ठीक है, हाई लगाने के बाद ऑलमोस्ट इस लेवल के पास ही क्लोजिंग दिया है, राइट। तो ये Stocks में आपका जो इंट्राडे प्लान होगा, ये Stocks जब अपना हाई को ब्रेकआउट करके फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे क्लोजिंग देगा तो आप इसमें इंट्राडे के लिए देख सकते हो। एंड कभी कभार हम लोगों को मार्केट ओपनिंग के बाद ही इन सारे लेवल का ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है एंड कभी कभार हम लोगों को बारह एक बजे ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है, राइट। तो इस Stocks को भी आप इंट्राडे के लिए देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट Stocks देख लेते हैं। सो नेक्स्ट जो Stocks है जे एम फाइनेंशियल Stocks का प्राइस है one hundred fifty point sixty three rupees. So इस Stocks को आप देख सकते हो कंटिन्यू अपसेट की तरफ मूवमेंट कर रहा है और ये Stocks को मैं वीकली स्विंग सेटअप के ऊपर आप लोगों के साथ एनालिसिस किया था। जैसे कि आप देख सकते हो इस लेवल का जब ब्रेकआउट हुआ तब मैंने आप लोगों के साथ एनालिसिस किया, उसके बाद ये Stocks काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया है, राइट। एंड लास्ट के कैंडल की वॉल्यूम भी देखेंगे, जब प्राइस अपसेट की तरफ मूवमेंट करे इसके साथ साथ वॉल्यूम भी दे रहा है। तो ये जो लास्ट का कैंडल है जिस लेवल पे हाई लगा इस लेवल पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे एंड क्लोजिंग पे हमें हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है। उसके बाद हम फाइव मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे। सो आप देख सकते हो ये जो Stocks है ये Stocks इस लेवल पे हाई लगाने के बाद थोड़े नीचे आके क्लोजिंग दिया है। तो ये Stocks में भी आप Intraday trade ले सकते हो तभी जब ये Stocks अपना हाई को ब्रेकआउट करेगा। अगर ये Stocks में नेक्स्ट आपको ब्रेकआउट देखने के लिए मिलता है तो आप इसमें इंट्राडे के लिए देख सकते हो। अदरवाइज इस Stocks अगर नहीं ब्रेकआउट देता है तो उसके नेक्स्ट डे भी आप इन सारे Stocks को ध्यान में रख सकते हो। ओके, तो नेक्स्ट हम Stocks को देखने वाले हैं। सो नेक्स्ट जो Stocks है यह है एलिकॉन Stocks का प्राइस है seven hundred point zero five rupees. So इस Stocks का ट्रेंड आप देख सकते हो, Stocks का ट्रेंड अप ट्रेंड में है। अगर हम चार्ट्स को क्लोज लाएंगे तो आप इधर से क्लियर देख सकते हो। ओके सो फ्रेंड्स ये Stocks का लास्ट का कैंडल को आप देखिए, ठीक है, लास्ट का कैंडल में कुछ खास मूवमेंट हुआ नहीं, बट ये Stocks लास्ट कैंडल जिस लेवल पे क्लोजिंग एंड हाई लगा रहा है ऑलमोस्ट ये Stocks थ्री डेज से सिमिलर जगह पे हाई एंड क्लोजिंग दे रहा है। और Stocks को आप देखिए जब प्राइस अपसाइड की तरफ मूवमेंट किया इसका साथ वॉल्यूम भी दिया एंड जब Stocks थोड़े बहुत नीचे की तरफ आया तो इसका वॉल्यूम कुछ खास नहीं हो रहा है। ओके, और हम इधर और एक चीज़ देखेंगे, पहले भी आप देख सकते हो ये Stocks इस लेवल पे हाई लगा, राइट, इस लेवल पे हाई लगाया लेकिन इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं कर पाया। तो ये जो लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है ये लेवल Stocks के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। तो चलिए इसके हाई पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे। ओके, एंड इस कैंडल्स की क्लोजिंग पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करेंगे। उसके बाद हम फाइव मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे।
सो, इधर से आप क्लियर देख सकते हो कि ये जो Stocks है इस लेवल के पास, ठीक है, काफ़ी टाइम से अपने आप को होल्ड करने के बाद क्लोजिंग दिया है। मतलब Stocks में क्या देखने के लिए मिल रहा है कि Stocks अपसाइड जाने में इंटरेस्टेड है, बिकॉज ये Stocks में अगर, ठीक है, ये Stocks में अगर नेगेटिव होता है या फिर सेलर प्रेशर ज़्यादा रहता है तो Stocks में डाउनफॉल हम लोगों को देखने के लिए मिलता है। बट Stocks अपने रेजिस्टेंस के पास अपने आप को होल्ड करा है, इससे हमें ये पता चलता है कि Stocks को अपसाइड जाने में इंटरेस्टेड है। ओके सो फ्रेंड्स, ये जो Stocks है, ये Stocks आप देख सकते हैं इस लेवल के पास क्लोजिंग दिया है। अगर हम इसके 15 मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे सो इधर आपको दो ट्रेड मिल सकता है। जैसे कि आप देख सकते हो ये Stocks इस लेवल पे हाई लगा, राइट। तो अगर इस हाई को ब्रेकआउट करता है तो आप इसमें एक छोटा सा पॉइंट्स ले सकते हो। उसके बाद जब Stocks इस लेवल को ब्रेकआउट देगा तभी भी आप इसमें इंट्राडे के लिए देख सकते हो, बट जब इस लेवल को ब्रेकआउट देगा तो आप इसमें छोटा सा पॉइंट्स के लिए काम करिएगा। ओके, तो चलिए अभी हम नेक्स्ट Stocks देख लेते हैं। सो नेक्स्ट जो Stocks है जुबिलेंट इंग्रेविया, Stocks का प्राइस है 775.60 रुपीज़। सो ये Stocks को लास्ट के कैंडल को आप देखिए, जिस लेवल पे हाई एंड क्लोजिंग दिया है, ऑलमोस्ट ये Stocks कई बार इस लेवल पे हाई लगा, राइट, बट इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं कर पाया। एंड हम Stocks का ट्रेंड भी देखेंगे। सो आप देख सकते हो Stocks का ट्रेंड अप ट्रेंड में है और इधर आपको बहुत सारे हॉरिजॉन्टल लाइन देखने के लिए मिल रहा है। तो ये Stocks कई बार मैंने आप लोगों के साथ एनालिसिस किया, कभी डेली स्विंग सेटअप के ऊपर, कभी वीकली स्विंग सेटअप के ऊपर। तो आप देख सकते हो जब जब इस लेवल का ब्रेकआउट दिया तो Stocks में काफ़ी अच्छा मूवमेंट हम लोगों को देखने के लिए मिला, राइट। एंड Stocks का आप वॉल्यूम भी देखेंगे तो वॉल्यूम ओवरऑल जो है अच्छा है। तो हमें क्या करना है, जो लास्ट के कैंडल के हाई पे हमें हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करना है, उसके बाद हमें क्लोजिंग पे हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है। हम फाइव मिनट चार्ट्स पे चले जाएंगे। सो, ये Stocks को आप देख सकते हो, अपना जो रेजिस्टेंस लेवल है, इस रेजिस्टेंस लेवल के पास जब आया था ये Stocks इस लेवल पे अपने आप को होल्ड करने के बाद क्लोजिंग दिया है। तो काफ़ी अच्छा लेवल पे ये Stocks ने क्लोजिंग दिया है। तो कल के दिन अगर ये Stocks अपना हाई को ब्रेकआउट करते हैं फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे, तो ये Stocks में आप इंट्राडे के लिए देख सकते हो। तो चलिए लास्टली मैं और एक Stocks का नाम बता देती हूँ जिसके ऊपर आप खुद एनालिसिस करके इंट्राडे के लिए देख सकते हो। तो ये जो Stocks है यह है किर्लोस्कर ब्रदर्स। Stocks का प्राइस है 1853.80 रुपीज़। तो ये स्टॉक जो है Stocks का ट्रेंड डाउन ट्रेंड में है, आप देख सकते हो। Stocks इस लेवल पे हाई लगाने के बाद काफ़ी ज़्यादा नीचे आया। एंड लास्ट के कैंडल को देखिए, अच्छे वॉल्यूम के साथ क्लोजिंग दिया है और Stocks में हम लोगों को अच्छा मूव देखने के लिए मिला दो दिन से, राइट। और लास्ट कैंडल ने जिस लेवल पे हाई लगाई, Stocks पहले भी इस लेवल पे रेजिस्टेंस फेस किया। तो ये Stocks के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। इस लेवल पे हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करते हैं। ओके, एंड कैंडल की जहाँ क्लोजिंग है इस लेवल पे हम हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करते हैं। तो आप देख सकते हो ये जो लेवल है Stocks के लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। ये लेवल है 1855 से लेके 1874 रुपीज़ का लेवल्स। ओके, तो ये Stocks का ये लेवल को आप ध्यान में रख सकते हो, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, तो इसमें भी आप एनालिसिस करके इसमें इंट्राडे के लिए देख सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गया है। और लास्ट में मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ, इस वीडियो में मैं जो भी Stocks आप लोगों के साथ एनालिसिस करती हूँ उसमें मेरे खुद के एनालिसिस और मेरे खुद के ओपिनियंस होते हैं। तो जब भी आप कोई भी Stocks में Intraday trade लेते हो उसके पहले आप जरूर एनालिसिस कीजिएगा, उसके बाद ही ट्रेड लीजिएगा। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है। अगर वीडियो हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है हम नेक्स्ट ऐसे ही कोई लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।